Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। दोस्तों जैसे कि मैंने कुछ ही घंटों पहले एक वीडियो डाला था जहां पे मैंने आप लोगों को बताया था कि डेल भी उतर चुका है अपने 11th generation laptop के साथ में। तो Dell vostro 5402 जो है, जो कि एक थोड़ा बहुत बिजनेस सेंट्रिक लैपटॉप है, लेकिन कोई भी उसको खरीद सकता है। इवन I recommend कि स्टूडेंट्स भी जो है बिल्कुल उसको खरीदिए। वो लैपटॉप लॉन्च हुआ था पहले, और दोस्तों अभी यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि इनकी वेबसाइट अपडेट हुई है एंड let's see कौन नया मेंबर ऐड हुआ है। दोस्तों यहाँ पे Dell XPS 13 add हुआ है दोस्तों, यहाँ पर i7 और i5 वाला वर्जन। डेफिनेटली इसकी जो कीमत है एकदम माथा पीटने वाली है, लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो लैपटॉप है थोड़ा एस्पिरेशनल लैपटॉप है और इस लैपटॉप को कवर करने का मेरा पर्पस यही है कि 11th generation के लैपटॉप्स को लेकर कंपनीज का मोमेंटम बहुत ज्यादा है। कंपनीज जो है चाहती हैं कि 11th generation के जो लैपटॉप्स हैं दोस्तों जल्द से जल्द मार्केट में आए, और उसी का नतीजा ये है कि Dell XPS 13 आप लोग देख सकते हैं कि इंडिया में 11th generation वाले मॉडल के साथ में उतर गया है। जबकि होता यह है दोस्तों कि फॉरेन कंट्रीज में पहले लॉन्च होता है, उसके कई महीनों बाद ये इंडिया में आता है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं कि इंडिया में भी भरमार हो चली है कि लैपटॉप्स की, 11th generation laptops की। तो बात करते हैं इसके कुछ स्पेसिफिक फीचर्स के बारे में दोस्तों। छोटा वाला मॉडल ही लेंगे अपन लोग, आई फाइव वाला। तो सबसे पहले देख लेते हैं कैसा दिखता है आप लोग आपका लैपटॉप। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एकदम बिल्ड क्वालिटी में <laughs> कोई भी जो है यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल कोई कमी दिखने नहीं वाली है। फ्रेंड्स मैं बता दूं कि 10th generation वाला जो XPS 13 launch हुआ था इंडिया में, वो अभी अराउंड 1,13,000 का मिल रहा है, और इसकी कीमत में सडनली इतना बम्प आना I think एक मींस उतना ज्यादा अच्छा नहीं है। मैं जानता हूं कि बहुत सारी चीजें जो हैं दोस्तों इसके अंदर ऐड की गई है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इंटेल ईवो बैजिंग के साथ में आ रहा है। और फ्रेंड्स मैं आपको पहले कई भी वीडियोस में बता चुका हूं कि जैसे ही इंटेल ईवो की ब्रांडिंग आप लोगों को दिखे, आप लोग समझ जाइए कि कीमत जो है लैपटॉप की काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। इंटेल ईवो को ऐसा ले लीजिए, मान चलिए चलिए आप आलू चाट खा रहे हैं, ठीक है, आलू चाट खा रहे हैं तो 10 तरीके की चीजें ऑलरेडी दिमाग में आ जाती है आलू चाट का नाम सुनते हुए कि इसके अंदर 10 तरीके के मसाले होंगे, आलू होंगे, मीठी चटनी होगी, दही होगा एंड ऑल। तो अपने को सोचने की जरूरत नहीं है, ये सारी चीजें उसमें होंगी होंगी। वैसे इंटेल ईवो प्लेटफॉर्म भी है दोस्तों, इंटेल एथीना सर्टिफिकेशन से ज्यादा इसका स्टैंडर्ड है। आपको जो है निश्चित एक अच्छी बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी, एक फास्ट बूटिंग टाइम आपको देखने को मिलेगा, एक इनहेंस्ड कीबोर्ड एक्सपीरियंस आप लोगों को देखने को मिलेगा, एक फास्ट चार्जिंग का फीचर आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसी कई 14-15 चीजें होती हैं दोस्तों जो कि आपके लैपटॉप को बहुत ही ज्यादा स्टैंडर्ड रेस कर देती है। वो इंटेल ईवो का अगर सर्टिफिकेट उस पर लग गया बैच, तो वो चीज आपको ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएगी। स्टोरेज और रैम की बात करते हैं दोस्तों, तो आठ जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी एस एस डी आपको जो है स्टोरेज मिल जाता है, और वेट जो है अराउंड 1.2 केजी आपको देखने को मिलता है।
पोर्ट्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एक टाइप सी जो कि थंडरबोल्ट 4 सपोर्ट करता है, एक माइक्रो एसडी कार्ड और दूसरी तरफ भी टाइप सी मिलता है दोस्तों, यूएसबी ए पोर्ट नहीं है और एक ऑडियो जैक आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। ऑडियो जैक मुझे लगता है दोस्तों थोड़ा, अब क्या करें, वो थिक ही पीछे से है तो वहीं पे ऑडियो जैक लगाया हुआ है इन लोगों ने। बात करते हैं कुछ और चीजों की दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया माइक्रो एसडी कार्ड और एक तरफ है थंडरबोल्ट और जो कि पावर डिलीवरी भी करता है, दैट इज वेरी गुड. और कहीं ना कहीं इसकी कीमत जो है कम होनी चाहिए थी। लेट्स होप कि इसकी जो कीमत हो दोस्तों जब ये मार्केट में आए तब कम हो, लेकिन इसकी गुंजाइशें बहुत कम है दोस्तों, क्योंकि जो कीमतें लिखी रहती हैं वेबसाइट के ऊपर लगभग उसी प्राइस पॉइंट पे जो है ये लॉन्च होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि कीबोर्ड का जो पावर ऑन ऑफ बटन है वहीं पे आपको जो है फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा। पूरी कार्बन फाइबर बॉडी है। ट्रैक पैड जो है दोस्तों, कभी आपको मौका मिले तो डेल के शोरूम में जाके एक्सपीएस के जो लैपटॉप्स है उनके ट्रैक पैड आप चलाइए, ग्लास ट्रैक पैड मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं अब माना कि कॉस्टली है, लेकिन इंडिया में काफी ज्यादा कॉस्टली है, लेकिन जो अगर इसकी ओरिजिनल कॉस्ट देखें फॉरेन कंट्री में तो भी वहां पे वो कॉस्टली पड़ता है। और इसका बिल्ड क्वालिटी जो है काफी अच्छा आपको देखने को मिलता है। वेबकैम ऊपर है और चारों तरफ से इनफाइनाइट डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है। अगर खोल के देखें तो यहाँ पे lithium ion battery, SSD, WiFi 6 और 11th generation processor with XE graphics आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आप लोग इसको देख सकते हैं, बैकलिट कीबोर्ड मिलता है। तो बात करते हैं दोस्तों इसके कुछ अपन फीचर्स की, जो कि मुझे लगता है काफी ज्यादा जरूरी है जानने के लिए। और यहाँ पे आप लोग देखिए व्हाइट कलर में मिलता है और ब्लैक कलर में भी आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। Premium precision manufacturing, that means definitely आप लोगों को जो है सुपीरियर बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे देखने को मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोस्तों सिक्सटीन एस टू टेन हो गया है यहाँ पर, तो थोड़ा बहुत जो है प्रोडक्टिविटी टास्क इजीली हो सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितना कॉम्पैक्ट आपका जो है लैपटॉप हो चुका है। मुझे तो काफी अच्छा लगा दोस्तों ये वाला लैपटॉप, बट यही बात है यार कि इसकी कीमत जो है वो माथा पीट लेने वाली है, जो कि इंडिया में जो है कहीं ना कहीं एक big of a bummer issue है। आपका क्या मानना है दोस्तों, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख।